बिहार की महिलाओं ने कुछ ऐसा कर दिखाया है जिसकी उम्मीद ना तो बिहार सरकार को ही थी और ना ही बिहारी समाज को। बिहार जिसे देश का सबसे पिछड़ा राज्य मानते हैं, बिहार जिसे बीमारू राज्य में गिनते हैं, वो बिहार जिसकी शिक्षा और स्वास्थ्य की स्थिति बदतर है, जहां हर दूसरे दिन खबरों में कोई ना कोई अधिकारी भ्रष्टाचार और घुसखोरी करते हुए मिल ही जाता है, वो बिहार जहां के लोग कहीं दूसरी जगह चले जाएं तो लोग उन्हें अनपढ़ समझते हैं और कहते हैं कहीं तुम बिहारी तो नहीं। उसी बिहार की महिलाओं ने दो दो रिकॉर्ड कायम किया है। वह बिहारी महिलाएं जिनकी स्थिति शिक्षा में दयनीय है और जिसे बाकी अन्य राज्य अनपढ़ समझते हैं, उन्होंने पूरे देश को दिखा दिया कि हम किसी से कम नहीं। आखिर किस क्षेत्र में उन्होंने रिकॉर्ड बनाया है ये हम आपको बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। आपको बता दें कि देश में केवल बिहार ही एक ऐसा राज्य है जहां पिछले पाँच वर्षों में सबसे कम महिलाओं की नौकरी गई है। यानी कि कोरोना का वो काल जब पूरा देश महामारी में था और पूरे देश में जितने भी लोग नौकरी कर रहे थे सबकी नौकरी चली गई, वहां बिहार की महिलाओं ने रिकॉर्ड बनाया है कि पिछले पाँच सालों में सबसे कम महिलाओं की नौकरी गई है, यानी कि नौकरी छूटी है। यह data centre of monitoring Indian economy की रिपोर्ट से निकाला गया है, जिसके मुताबिक पिछले पाँच सालों में बिहार की स्थिति बेहतर पाई गई। कोरोना का वो दौर जब देश की सभी कंपनी वहां काम करने वाले लोगों का छटनी कर रही थी, यानी कि वैसे कर्मचारी को ही केवल काम पर रख रही थी जिनकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है या फिर जिनके बिना कंपनी नहीं चल पाएगी, और बाकी सभी कर्मचारियों को काम से निकाल दिया गया था। उनमें से सबसे कम बिहारियों को निकाला गया था। कंपनी में काम करने वाले कर्मचारियों में सबसे ज़्यादा बिहारी ही थे। बिहार की महिलाओं ने न केवल पिछले पाँच वर्षों के दौरान अपनी नौकरी बचाने में अव्वल रही है, बल्कि नौकरी पाने में भी उन्होंने देश में पहला स्थान पाया है। इस तरीके से पूरे देश भर में एक साथ दो दो उपलब्धियां बिहारी महिलाओं ने हासिल की है। रिपोर्ट के अनुसार पाँच सालों में देश भर में एक दशमलव दो पाँच करोड़ महिलाओं ने जॉब गंवाया है। यूपी, महाराष्ट्र, राजस्थान इत्यादि बड़े राज्यों में भी अगर बिहार की तुलना करें फिर भी बिहार में ऐसी महिलाओं की संख्या कम ही है जिनकी नौकरी चली गई। बिहार से कम जिन राज्यों में महिलाओं की नौकरी गई है उनमें पुडुचेरी है जहां नवासी हजार महिलाओं की नौकरी गई है। हिमाचल प्रदेश में बिरानवे हजार, गोवा में एक दशमलव चार नौ लाख, केरल में एक दशमलव पाँच सात लाख। इधर रिपोर्ट में एक चौंकाने वाला तथ्य भी सामने आया है, जहां बिहार में दिसंबर 2021 की तुलना में अप्रैल 2022 में महिलाओं के लिए रोजगार बढ़ गया है। सितंबर से दिसंबर 2021 की बात करें तो राज्य में तीन दशमलव आठ नौ लाख महिलाएं जॉब करती थी, जबकि जनवरी से अप्रैल 2022 में चार दशमलव आठ नौ महिलाएं नौकरी करने लगी। तो ये बिहार के लिए अच्छी खबर थी, जहां ये धारणा बनी हुई है कि महिलाएं घर से बाहर नहीं निकलती है और महिलाएं बाहर जाकर काम नहीं करती। वहीं से centre for monitoring Indian economy की ये रिपोर्ट आई है कि बिहार की महिलाएं देश भर में सबसे ज़्यादा नौकरी करती है। ये रिपोर्ट शायद इस धारणा को बदल दे कि बिहार के लोग अनपढ़ होते हैं और यहाँ की महिलाएं तो जॉब ही नहीं कर सकती। बाकी आप महिलाओं की इस उपलब्धि के बारे में क्या सोचते हैं, हमें जरूर बताएं। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। धन्यवाद।